Discuss the continuity of the function f x where f x is given by mod of x minus one plus mod of x plus one. NCERT exemplar का क्वेश्चन है और काफ़ी इंपॉर्टेंट है। देखिए, जब भी आपके पास एफ एक्स जो है वो इस तरीके से कोई फंक्शन हो जिसमें हमारे पास मोड का केस आ जाए, तो इस तरीके के जो फंक्शंस को कैसे सोल्व करना है वो हम देखते हैं। सबसे पहले तो इस फंक्शन को जो है हम सिंप्लीफाई करके यहाँ पर लिखेंगे। उसका पैटर्न क्या है कि भाई मोड के अंदर जो भी क्वांटिटीज़ होती हैं उनको separately equal to zero put करो। जैसे यहाँ पर एक बार है mod of x minus one, वहाँ पर हमने पुट किया x minus one equal to zero. यहाँ से आप देखोगे तो x की वैल्यू क्या आई, वन। इसके बाद में एक जगह पे है mod of x plus one, वहाँ पर x प्लस वन को हमने इक्वल टू जीरो पुट किया। यहाँ से हम देखेंगे x की वैल्यू कितनी आएगी, माइनस वन। हमें करना क्या है, ये जितनी भी वैल्यूज़ आती हैं यहाँ से x की, उन सभी को फाइंड आउट करके और उनके पैटर्न से रियल लाइन पे प्लॉट करिए। सो यहाँ सबसे पहले यहाँ पर माइनस वन और यहाँ पर वन। आप देखोगे इन दो पॉइंट्स ने रियल लाइन को तीन पार्ट्स में डिवाइड कर दिया, एक, दो और एक आपका ये तीन। ठीक है, अब जो हमारा फंक्शन है वो इन तीन पार्ट्स में डिफाइन होगा और उसको किस तरीके से लिखेंगे, f x will be equal to, देखिए एक बार जब x की वैल्यूज़ रहेंगी वो रहेंगी आपकी माइनस इन्फिनिटी से लेके माइनस वन तक, तो हम यहाँ पर कह रहे हैं कि x is less than और इक्वल टू माइनस वन ले लेते हैं। दूसरा जो पैटर्न रहेगा उसमें हमारे पास x की वैल्यूज़ रहेंगी माइनस वन से लेके प्लस वन के बीच में। ये केस बनेगा x is strictly less, less than और इक्वल टू वन, एंड क्योंकि यहाँ पर इक्वलिटी ले चुके हैं सो यहाँ पर हमने कह दिया strictly greater than minus one. उसके बाद में लास्ट जो केस है वो है x की वैल्यू जो है वन से लेके up to infinity, means x is greater than one. ये तीन केसेस हमारे पास बन रहे हैं। अब इन तीन केसेस में जो फंक्शंस हैं वो क्या रहेंगे, देखिए यहाँ पर है x minus one x plus one. सबसे पहले x की value less than equal to minus one है। मान लीजिए कि हमने यहाँ पर x की वैल्यू को माइनस टू ले लिया जो कि माइनस वन से कम है। अगर वो वैल्यू यहाँ पर पुट करें minus two, so minus two minus one minus three, और मोड उसको पॉजिटिव कर देगा। इसका मतलब ये होता है कि जो हमने आपको मोड फंक्शन के बारे में पहले भी बताया है कि अगर अंदर नेगेटिव क्वांटिटी होती है तो आप बाहर माइनस का साइन लगा लीजिए और जो अंदर क्वांटिटी है उसको एज इट इज़ लिख लीजिए। ठीक है, अब यहाँ पर फिर से x की वैल्यू को माइनस टू यहाँ पर पुट करें, minus two plus one that will be minus one. इस माइनस वन को पॉजिटिव करने के लिए, क्योंकि मोड है आगे पॉजिटिव करना पड़ेगा, उसको पॉजिटिव करने के लिए हम क्या कर देते हैं, इस अंदर वाली क्वांटिटी को माइनस वन से मल्टीप्लाई कर देते हैं। सो यहाँ पर ये हो जाएगा minus x plus one. ये आपका पहला केस है। दूसरा, x की जो वैल्यू है वो strictly greater than minus one है and less than equal to one है। हम मान लेते हैं कि x की वैल्यू ज़ीरो है, वो x की वैल्यू को यहाँ पर ज़ीरो पुट करें, zero minus one minus one, इस माइनस वन को पॉजिटिव करने के लिए हमें माइनस वन से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, so minus of x minus one. उसके बाद में यहाँ पर ज़ीरो पुट किया, ज़ीरो प्लस वन, अंदर पॉजिटिव है, सो मोड जो है वो पॉजिटिव को पॉजिटिव रखेगा, सो बाहर जो प्लस का साइन ही रह जाएगा। अब है x की वैल्यू ग्रेटर देन वन, मान लीजिए टू है, so two minus one positive आया, सो ये एज it is रह जाएगा ये टर्म, और ऐसे यहाँ पर टू प्लस वन थ्री, ये भी पॉजिटिव रह जाएगी, ठीक है, which implies f x equal to minus x minus x that is minus two x minus minus plus one और यहाँ पर माइनस वन दोनों कैंसिल हो जाएंगे। ये केस है when x is less than equal to minus one, minus x plus x zero, minus minus plus one और plus one that is two. ये कब है? जब x की value strictly greater than minus one है, less than equal to one है। X plus x that is two x और ये माइनस वन से प्लस वन कैंसिल। ये कौन सा केस है? When x is greater than one. ये जो फंक्शन है अब इसको हमने सोल्व करना है, कंटिन्यूटी चेक करनी है। हमें पता है ये फंक्शंस जो हैं वो सारे के सारे लीनियर हैं, बल्कि ये तो कांस्टेंट है, तो ये जो है अपने आप में कंटिन्यूस रहेंगे। केवल हमें कंटिन्यूटी कहाँ चेक करनी है, एक बार at x equal to minus one और एक बार at x equal to one, क्योंकि ये ब्रेकिंग पॉइंट्स हैं। हम चेक कर रहे हैं at x is equal to, पहले प्लस वन पे चेक कर लेते हैं। उसके लिए फंक्शन की वैल्यू प्लस वन पे देखिए कितनी आएगी, इक्वलिटी यहाँ पर है, सो उसकी वैल्यू आ गई यहाँ पर टू। उसके बाद में हम फाइंड आउट करते हैं left hand limit, that is equal to limit x tending to, हमें वन पे चेक करना है, यहाँ पर है वन, लेफ्ट हैंड इसलिए नेगेटिव, एफ एक्स। अब एफ एक्स कौन सा यूज होगा, when x is less than one, x is less than और इक्वल टू वन, ये केस है, सो फंक्शन की वैल्यू यहाँ पर रहेगी आपके पास two, limit x tending to one negative और ये कांस्टेंट है, कांस्टेंट है तो सेम एज it is यही वैल्यू आ जाएगी टू। अब right hand limit find out करें, which is equal to limit x tending to one positive f x. अब देखिए कौन सा फंक्शन यूज करेंगे, where x is greater than one, x is greater than one, वो फंक्शन है आपका टू एक्स। इसमें पुट करिए, put x is equal to one plus h, as x tends to 1 this h will tend to 0, which is equal to limit h tending to 0 2 into x को रिप्लेस करना है 1 प्लस एच से। अब h की वैल्यू को 0 पुट करेंगे तो यहाँ पर 1 प्लस 0 1 और ये आपका आंसर देगा 2। Here f at 1 is equal to right hand limit is equal to left hand limit which is equal to 2. Therefore fx is continuous at x equal to 1. X equal to 1 पे हमारा फंक्शन क्या है, continuous है। अब चेक करते हैं at x equal to minus one, उसके लिए फंक्शन की वैल्यू फाइंड आउट करिए माइनस वन पे। X लेस देन और इक्वल टू माइनस वन है यहाँ पर, सो यहाँ पर क्या कर सकते हैं कि x ये फंक्शन यूज़ करेंगे, इसमें x की वैल्यू को माइनस वन से रिप्लेस कर दीजिए, minus two into minus one plus हो गया। अब फाइंड आउट करते हैं left hand limit which is equal to limit x tending to minus one negative f x. F x कौन सा यूज होगा, when x is less than minus one, ये फंक्शन है, that is limit x tending to minus one negative और फंक्शन है हमारा माइनस टू एक्स। ठीक है, रिप्लेसमेंट क्या है, पुट करते हैं, put x is equal to minus one minus h, as x tends to minus one h will tend to zero, that is, that is limit h tending to zero. ठीक है, यहाँ पर था हमारे पास minus two into x, x को रिप्लेस करना है हमने माइनस वन माइनस एच से। अब एच की वैल्यू को जीरो पुट करें यहाँ पर, ये बनेगा minus two into minus one minus zero, that is plus two रह गया। ठीक है, अब फाइंड आउट करते हैं right hand limit. Right hand limit जो है वो है limit x tending to minus one positive f x, that is limit x tending to minus one positive, means x की वैल्यू जो है माइनस वन से बड़ी है। वो जो फंक्शन था उस केस में हमारा जो फंक्शन बन रहा था वो बन रहा था टू, ये अल्टीमेटली वैल्यू टू ही आएगी। Since f at minus one is equal to right hand limit which is equal to left hand limit which is equal to 2, therefore fx is continuous at x is equal to minus 1. देखिए x equal to minus one और x equal to 1 के ऊपर ही हमें डाउट था, वो हमने चेक कर लिया, ये फंक्शन continuous है। उसके अलावा हर जगह हमारा फंक्शन continuous है क्योंकि वो आपका लीनियर फंक्शन है और कांस्टेंट फंक्शन है। So we can say fx is continuous everywhere, हर जगह, मीन्स हर एक रियल नंबर के ऊपर ये फंक्शन हमारा continuous है।